हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों मैं आपके लिए लेके आई हूँ आदिकाल का पार्ट सेकंड। पार्ट फर्स्ट हम पहले इसका देख चुके हैं। ये हमारी नेट जेआरएफ की जो क्लासेस चल रही है हिंदी साहित्य की, उसका आदिकाल का पार्ट सेकंड है। जो आपको पता है कि इसका पार्ट फर्स्ट हम पहले देख चुके हैं, लेकिन इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य थे वो छूट चुके हैं। कुछ एक वीडियो में पूरे मैं नहीं करवा पाई थी, इसीलिए ये पार्ट सेकंड आदिकाल का मैं लेके आई हूँ आपके सामने। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलो दोस्तों तो देख लेते हैं इसमें हमारी एग्जाम से संबंधित कौन-कौन से तथ्य है जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इसका जो फर्स्ट टॉपिक है वो है आदिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ। आदिकाल में जो प्रवृत्तियाँ थी उसमें प्रमुख प्रवृत्तियाँ कौन-कौन सी है। तो पहली प्रवृत्ति है वीर गाथात्मकता। ये रासो रचना, जितनी भी रासो ग्रंथ थे ना दोस्तों, उनमें वीरताओं का वर्णन किया गया है, राजा महाराजाओं की वीरताओं का वर्णन दिखाया गया है, इसीलिए वीर गाथात्मकता यहाँ पे है रासो रचनाओं में। आप याद रखना इसको, आदिकाल की प्रवृत्ति में वीर गाथात्मकता। और दूसरी जो प्रवृत्ति है वो है धार्मिकता। सिद्ध और जैन साहित्य है, जो कि देखिए रास साहित्य है, इसको जैन साहित्य के नाम से ही जाना जाता है। तो सिद्ध साहित्य और जैन साहित्य है, इसके कवियों ने क्या किया है, अपनी जितनी भी रचनाएं हैं उनमें धार्मिकता को उजागर किया है, उनमें धर्म से संबंधित बातों को उन्होंने लिखा है। तो सेकंड प्रवृत्ति यहाँ पे हो गई धार्मिकता, और फर्स्ट आपने देख ली है वीर गाथात्मकता है। और थर्ड हम देखते हैं यहाँ पे श्रृंगारिकता। इसमें क्या है, विद्यापति विद्यापति की पदावली है वो संकलित है दोस्तों। और विद्यापति की पदावली में श्रृंगारिकता का यहाँ पे दिखाया गया है, श्रृंगारिकता है इसमें। तो ये हमारी आदिकाल की प्रमुख तीन प्रवृत्तियां हैं, वीर गाथात्मकता, धार्मिकता और श्रृंगारिकता। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि वीर गाथात्मकता है ये तो रासो रचनाओं में है, और धार्मिकता है ये सिद्ध व जैन साहित्य में है, और श्रृंगारिकता है ये विद्यापति की पदावलियों में है। तो दोस्तों धार्मिकता यहाँ पे दो दो जो सिद्ध और जैन साहित्य है, इन दोनों में धार्मिकता दिखाई गई है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये तीनों प्रवृत्ति आपको याद होनी चाहिए, वीर गाथात्मकता, धार्मिकता और श्रृंगारिकता। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पे सिर्फ आपके लिए तथ्य लिख पाई हूँ, इसमें बहुत सारी डिटेल आपको जो आपके पास बुक है उसमें लिखी हुई मिल जाएंगी, लेकिन उसको आप पढ़ सकते हो क्योंकि वो आपके समझने के लिए है, वो समझ पे समझ को विकसित करने के लिए लिखा हुआ है। लेकिन जो आता है वो यहाँ से आता है, तथ्यात्मक चीज़ों को ज़्यादा पूछता है, या फिर कोई पंक्ति दे दी दे दी जाएंगी और फिर पूछा जाएगा कि ये कौन से कवि की है। तो आप जो आपको याद करने वाली चीज़ है उसको अच्छे से देखिए और अच्छे से उसको याद कीजिए, उसका दोहराव कीजिए, बार-बार उसको दोहराइए, तभी आपको याद होगा। ऐसा नहीं है कि एक बार पढ़ने से याद हो जाएगा।
चलो दोस्तों आगे देखते हैं। हिंदी का आदि कवि, सर्वप्रथम कवि। देखिए हिंदी का हमारा जो सर्वप्रथम कवि है वो कौन है, इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखो हिंदी का जो आदि कवि है, मतलब कि हिंदी का जो सर्वप्रथम कवि है, इसके बारे में ना अलग-अलग इतिहासकारों ने अपने अपने अलग-अलग विचार दिए। तो हम देख लेते हैं किसने कौन-कौन से और क्या-क्या कहा है, किसने किसको यहाँ पे सर्वप्रथम कवि माना है, ये देखना हमारे लिए बहुत अनिवार्य हो जाता है। तो यहाँ पे लिखा है कि विभिन्न इतिहासकारों द्वारा अपने अपने शोध एवं तर्कों के आधार पर अलग-अलग कवियों को हिंदी का पहला कवि माना गया है। देखिए दोस्तों अलग-अलग इतिहासकारों ने यहाँ पे अपने अपने शोध कार्यों और तर्कों के आधार पर अलग-अलग कवियों को हिंदी का पहली का, पहला कवि माना है। तो हम देख लेते हैं कि किसने किसको यहाँ पे पहला कवि माना है। तो सबसे पहले यहाँ पे नाम आता है राहुल सांकृत्यायन जी के अनुसार। तो देखिए दोस्तों राहुल सांकृत्यायन जी है, इन्होंने सरह सरहप्पा बोलते हैं इनको और सरहपाद भी बोलते हैं, ये दोनों नामों से इनको पुकारा जाता है, सरहपा और सरहपाद। ठीक है दोस्तों, तो इनका जो समय था वो सात सौ उनहत्तर ईस्वी था। तो सरहपाद जी को राहुल सांकृत्यायन ने हिंदी का पहला कवि माना है। ठीक है, आप इसको याद रखना, क्योंकि कई बार क्या होगा कि आपसे पूछ लेगा, जैसे कि मान लो आपसे पूछ लेगा कि शिव सिंह सेंगर के अनुसार हिंदी का पहला कवि कौन है। अब आप बताओ, क्या बताओगे आप? जब तक आप इसको पढ़ोगे नहीं आप तो ये सरहपाद ही कर दोगे, लेकिन सरहपाद तो राहुल सांकृत्यायन जी ने बताया है। आपको अलग-अलग साहित्यकार के अनुसार पता होना चाहिए कि किसने किसको हिंदी का प्रथम कवि बताया है। तो शिव सिंह सेंगर ने यहाँ पे पुष्य या फिर पुंड है, इनको हिंदी का पहला कवि बताया है और ये दसवीं शताब्दी के थे। आपको इनकी शताब्दी भी याद करनी है क्योंकि ugc net jrf की तैयारी कर रहे हो, उसमें क्या होगा कि मान लो आपसे चार ऑप्शन होंगे कि शिव सिंह सेंगर के अनुसार ये शिव सिंह सेंगर के अनुसार, गणपति चंद्रगुप्त के अनुसार, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार और रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार। और दूसरी तरफ आपके लिए मिलान के लिए फिर चार ऑप्शन होंगे, आ, कहीं पे लिखा होगा सरहपा, कहीं पे लिखा होगा शालिभद्र सूरी, कहीं पे लिखा होगा पुष्य, तो कहीं पे लिखा होगा कुछ और। तो आपको मिलान करना है, तो आपको ये सब कुछ पता होगा तभी तो आप मिलान करोगे। या फिर हो सकता है कि वहाँ पे आपको ये शताब्दियों से मिलान करना पड़ जाए कि शालिभद्र सूरी कौन सी ईस्वी के थे, ये कौन सी ईस्वी के थे, तो आपको ये सब कुछ याद करना है। शिव सिंह सेंगर के अनुसार देखिए पुष्य या पुंड है, इनको हिंदी का पहला कवि माना जाता है और ये है दसवीं शताब्दी के। डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त के अनुसार शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है। ये ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी के कवि थे दोस्तों।
डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि माना जाता है। दोस्तों, ये पांच या छह इतिहासकारों के द्वारा हिंदी के पहले कवियों के नाम घोषित किए गए, तो आप इनको याद कर लीजिएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार स्वयंभू है, इनको हिंदी के पहले कवि माना गया है। ये है सोलह सौ तिरान, सॉरी, ये है छः सौ, छः सौ तिरानवे ईस्वी के स्वयंभू जी। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार अब्दुल रहमान है, इनको हिंदी का पहला कवि माना गया है और ये तेरहवीं शताब्दी के हैं अब्दुल रहमान, और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इनको हिंदी का पहला कवि माना है। डॉक्टर बच्चन सिंह के अनुसार विद्यापति को हिंदी का पहला कवि माना है और ये पंद्रहवीं शताब्दी के हैं विद्यापति। शर्मा गुलेरी के अनुसार राजा मंजू को हिंदी का पहला कवि माना गया है, ये नौ सौ तिरानवे ईस्वी के है। आप याद रखिए इनकी ईस्वी भी, और ये किसने माने हैं पहले कवि, ये भी आपको याद रखना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार राजा मंजू और भोज को हिंदी का पहला कवि माना गया है, ये नौ सौ तिरानवे ईस्वी के है दोस्तों। तो हमने देख लिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि हमारे लिए एग्जाम में आ सकते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। राहुल सांकृत्यायन के अनुसार देख लिया है हमने, शिव सिंह सेंगर के अनुसार देखा है, डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त के अनुसार, रामकुमार वर्मा जी के अनुसार, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार और बच्चन सिंह के और चंद्रधर शर्मा गुलेरी और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार हमने देख लिया है कि हिंदी का प्रथम कवि इन इतिहासकारों ने किस किस को माना है। ठीक है दोस्तों, अब हम देखते हैं कि जो हिंदी का प्रथम कवि है इसको लेके जो सर्वमान्य जो मत है जो स्वीकारा गया है सभी इतिहासकारों के द्वारा वो कौन सा है, क्योंकि वो ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। चलो देखते हैं। सर्वमान्य रूप से राहुल सांकृत्यायन जी ने स्वीकृत, देखिए दोस्तों राहुल सांकृत्यायन जी ने सबसे पहले हिंदी का प्रथम कवि किसे माना है, सरहप्पा या सरहपाद जी को। तो ये जो सरहप्पा है ये सिद्ध साहित्य के कवि है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। सरहप्पा है ये कौन से आ, उससे संबंधित है, तो ये सिद्धों से संबंधित है। तो सर्वमान्य रूप से राहुल सांकृत्यायन जी ने स्वीकृत सिद्ध कवि सरहप्पा या सरहपाद को ही हिंदी का सर्वप्रथम कवि स्वीकार किया गया है। देखिए सर्वमान्य रूप से मतलब सभी इतिहासकारों ने मिलकर राहुल सांकृत्यायन जी ने जिसको माना है हिंदी का प्रथम कवि, उसी को सबने मिलकर स्वीकार किया है कि ये हिंदी का प्रथम कवि है। और कौन है हिंदी के प्रथम कवि सर्वमान्य रूप से, तो ये है सरहप्पा जी। इनको सरहपाद के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो नोट करके लिखा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखना।
हिंदी साहित्य की सर्वप्रथम रचना। अब देखिए, आपने देख लिया कि हिंदी साहित्य का, हमारी हिंदी का जो सर्वप्रथम कवि था वो सरहपा है। लेकिन अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि हिंदी साहित्य की जो सर्वप्रथम रचना है वो कौन सी है। तो देखिए दोस्तों, हिंदी की सर्वप्रथम रचना है श्रावकाचार। ठीक है दोस्तों, श्रावकाचार है ये जैन कवि आचार्य देवसेन द्वारा 933 ईस्वी में रचित रचना है। देखिए दोस्तों, ये किसने लिखी है ये आपको पता होना चाहिए। तो ये देवसेन जी ने लिखी है और ये जैन कवि है। और ये कब लिखी गई? 1933 ईस्वी में। ठीक है दोस्तों, और हिंदी की सर्वप्रथम रचना है ये। तो यहाँ पे दो तीन तथ्य है जो आपको याद करने हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये हिंदी की प्रथम रचना है श्रावकाचार, और ये किसने लिखी है? देवसेन ने लिखी है। और देवसेन है ये जैन कवि है। जैन और जैन साहित्य को दोस्तों रास साहित्य के नाम से भी जाना जाता है। और ये कब लिखी गई? तो ये 1933 ईस्वी में लिखी गई। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद हो गए। उसके बाद आपको इधर देखो, यहाँ भी इम्पोर्टेंट बात लिखी हुई है कि इसमें कुल 250 पद और दोहे है। देखिए दोस्तों, इसमें 250 पद दोहे है। इसमें श्रावक धर्म के सिद्धांतों का वर्णन किया गया है। जो श्रावकाचार है जैन कवि आचार्य देवसेन के द्वारा जो लिखा गया है, इसमें श्रावक धर्म के सिद्धांतों का वर्णन किया गया है। गृहस्थ धर्म उस वर्णन का केंद्र है और गृहस्थ जो धर्म है हमारा वो इस वर्णन, उस वर्णन का केंद्र है, बिल्कुल इसके केंद्र में रहता है। आदिकालीन साहित्य का विभाजन। अब देखिए दोस्तों, हमने आदिकाल के बारे में देख लिया कि कौन प्रथम कवि है, कौन प्रथम ग्रंथ है और किसने किसके लिए क्या कहा है, सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देख ली है। अब हम देखते हैं कि आदिकालीन साहित्य का विभाजन करके देखते हैं कि इसको कितने भागों में विभाजित किया गया है और उसके बाद हम इसको जितने भागों में विभाजित किया गया उन भागों को अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि ये हमारे नेट जेआरएफ के सिलेबस में है दोस्तों। देखिए तो इसका जो फर्स्ट पार्ट है इसके विभाजन का आदिकालीन साहित्य का, वो है रासो साहित्य, और इसके बाद दूसरा है वो है रास साहित्य। और मैंने आपको पहले ही बता दिया कि रास साहित्य को जैन साहित्य के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद है सिद्ध साहित्य और फोर्थ है दोस्तों नाथ साहित्य। तो आदिकालीन साहित्य को चार भागों में विभाजित किया गया है। देखिए, आदिकालीन साहित्य को मुख्यतः चार श्रेणियों में विभाजित किया जाता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब देखिए, जो बहुत महत्वपूर्ण बात है वो मैंने नोट करके आपके लिए लिखी है। आदिकाल में कुछ रचनाएं ऐसी भी होती है। देखिए दोस्तों, कुछ रचनाएं ऐसी भी है जिनमें उपयुक्त चारों ही प्रकार के साहित्य के लक्षण प्राप्त नहीं होते। ऐसी कुछ रचनाएं आदिकाल में हमें प्राप्त हुई है जिसमें ये ऊपर जो विभाजित की गई चार श्रेणियां हैं, रासो साहित्य, रास साहित्य, सिद्ध साहित्य और नाथ साहित्य, इनसे संबंधित इनसे संबंधित लक्षण उसमें प्राप्त नहीं होते, चारों में ही वो रचना आती नहीं है। तो ऐसी रचनाओं को डॉक्टर नगेंद्र ने आदिकालीन स्वतंत्र साहित्य के नाम से वर्गीकृत किया है। ऐसी जो रचनाएं हैं वो आदिकाल के जो विभाजन किया गया है उसके चारों विभाजन के जो लक्षण है उसमें वो समाहित नहीं होती है, तो डॉक्टर नगेंद्र जी ने उसको आदिकालीन स्वतंत्र स्वतंत्र साहित्य के नाम से वर्गीकृत किया है। जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इन रचनाओं को आदिकाल की फुटकल रचनाएं श्रेणी में शामिल किया है। देखिए दोस्तों, डॉक्टर नगेंद्र ने तो इनको आदिकालीन स्वतंत्र साहित्य में शामिल किया है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इनको आदिकाल की फुटकल रचनाओं के नाम से श्रेणी में शामिल किया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल उपरोक्त चारों में से केवल रासो साहित्य को ही मूल साहित्य मानते हैं। देखिए दोस्तों, जो ऊपर हमने चार साहित्यों के नाम पढ़े हैं, रासो साहित्य, जैन साहित्य, सिद्ध साहित्य और नाथ साहित्य, उसमें से जो रासो साहित्य है उसी को मूल साहित्य मानते हैं कौन? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। और उन्होंने जैन साहित्य, सिद्ध साहित्य और नाथ साहित्य को मूल साहित्य नहीं मानकर सांप्रदायिक शिक्षा मात्र कहकर पुकारा है। रामचंद्र शुक्ल जी ने बोला कि जैन साहित्य, सिद्ध साहित्य और नाथ साहित्य है ये सांप्रदायिक शिक्षा मात्र है और जो रासो साहित्य है वो मूल साहित्य है आदिकाल का। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने उपरोक्त चारों को ही आदिकालीन साहित्य में शामिल किया है और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने चारों को साहित्य आदिकालीन साहित्य में सम्मिलित किया है। दोस्तों ये आदिकाल का हमारा पार्ट सेकंड है जो यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। अब हम इसमें देखेंगे रासो साहित्य। ये जो रासो साहित्य है, जैन साहित्य है, सिद्ध साहित्य है, नाथ साहित्य है, इन चारों को हम देखेंगे, लेकिन इसमें भी सबसे पहले हम देखेंगे रासो साहित्य। और दोस्तों इसमें जो एक एक लाइन लिखी गई है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए, तो आप इसको देखिए। अगर आप चाहते हो तो इसको रोक रोक के बीच में आप नोट्स भी बनाइए, क्योंकि ये जो बातें हैं सभी बहुत इम्पोर्टेंट है। और दोस्तों आप अच्छे से पढ़ाई करते रहो। आपने जो भी किताब खरीदी है आपकी नेट जेआरएफ की तैयारी के लिए, हो सकता है आपने सरस्वती पांडे जी की खरीदी हो या फिर आपने प्रतियोगिता साहित्य की ली हो या फिर कोई और पब्लिकेशन के लिए हो, जो भी किताब आपके पास है उसको अच्छे से पढ़िए। जैसे कि हमने अभी आदिकाल के पार्ट फर्स्ट और सेकंड देख लिए हैं, तो आप उसमें आदिकाल को पढ़ो कि उसमें कौन सी बात है जो अलग लिखी हुई है जो मैंने बताया है उससे, तो आप उसको पढ़ो ताकि आपकी कोई भी ऐसा पॉइंट हो जो आपका छूटना नहीं चाहिए। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों एक बात और कहनी थी जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आ, मैं वीडियो बनाती हूँ इतनी मेहनत से, लेकिन आप लोग क्या करते हो, जैसे मान लो पंद्रह मिनट की वीडियो है और आप देखते हो सिर्फ चार मिनट, तीन मिनट, दो मिनट, तो प्लीज़ ऐसे मत करो। अगर देखना है तो पूरी देखो, वरना देखो ही मत। बस यही बात कहनी थी जो मुझे लगा कि मैं आपसे कह दूँ।
देखिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो आप अपने आप ही उसको लाइक कर लोगे और आपको कुछ सवाल मेरे से पूछने होंगे, आपके मन में कुछ दुविधा होगी तो आप अपने आप कमेंट करोगे। मेरे कहने से कि आप प्लीज़ इसको लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, तो आप नहीं करोगे, क्योंकि आपको जब इससे सुविधा होगी, आपको इससे लाभ मिलेगा, आपको लगेगा कि ये जो वीडियो में कंटेंट डाला जा रहा है ये हमारे लिए फ़ायदा पहुंचाएगा, हमारी मदद करेगा, तभी तो आप लोग लाइक करोगे। ज़बरदस्ती थोड़े ना मैं आपकी उंगली पकड़वा के आपसे लाइक करवाऊंगी, नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। आपको अगर मदद मिले, आपने जो अपने लिए लक्ष्य निर्धारित कर रखे हैं उनकी प्राप्ति में आपके लिए ये जो मेरी वीडियो है ये मददगार साबित हो, तो आप अपने आप ही मेरी वीडियो को लाइक करोगे और अपने आप ही चैनल पे आओगे कि मुझे देखना है, मुझे मदद लेनी है। तो ये ज़बरदस्ती वाला काम नहीं है दोस्तों, आपकी पसंद के ऊपर आधारित है। ऐसा कुछ नहीं है कि मैं आपसे ज़बरदस्ती करवाऊँ, जो आपको पसंद है आप वो कीजिए, लेकिन आप पढ़ाई कीजिए और अच्छे से मन लगा के पढ़ाई कीजिए ताकि आपका नेट जेआरएफ भी निकले और आपने अपने लिए जो भी सोच रखा है कि मुझे ये हासिल करना है, आपको वो चीज़ मिले। दोस्तों मैं यही कामना करती हूँ और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेके आती रहूँगी। आप मुझे कमेंट करके बताते रहो कि आप हमें ये पढ़ाओ, आप हमारे लिए ये लाओ, तो मैं फिर उनसे संबंधित वीडियो आपके लिए लेके आती रहूँगी दोस्तों। चलो तो हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।